नमस्कार, TPV News में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं कुलदीप। प्रदेश Congress अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा के Jaipur स्थित सरकारी बंगले पर नाथी का बाड़ा लिखने के विवाद ने सियासी तूल पकड़ लिया है। घटना के बाद Jaipur में प्रदेश भाजपा मुख्यालय पर पुलिस तैनात की गई है, जिसमें नेता प्रतिपक्ष Rajendra Rathore, पूर्व मंत्री अरुण चतुर्वेदी, Jaipur शहर अध्यक्ष राघव शर्मा, उप महापौर पुनीत कर्णावत, युवा मोर्चा प्रदेश अध्यक्ष Himanshu Sharma समेत भाजपा नेता मौजूद रहे। भाजपा नेताओं ने मुख्यालय में अलाव जलाकर देर रात तक निगरानी रखी। Rajasthan में रीट भर्ती विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। अब राजनीतिक लोगों के बयान भी चर्चा का विषय बना हुआ है। कुछ दिन पूर्व पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा के एक शब्द नाथी का बाड़ा एक बार फिर विषय बन चुका है। प्रदेश Congress अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा के Jaipur स्थित सरकारी बंगले और सीकर निवास पर नाथी का बाड़ा लिखने के विवाद ने सियासी तूल पकड़ा है। घटना के बाद Jaipur में प्रदेश BJP कार्यालय पर पुलिस तैनात की गई। पुलिस के नहीं हटने पर उपनेता प्रतिपक्ष Rajendra Rathore ने मौके पर तैनात एसीपी सोडाला भोपाल सिंह भाटी को पॉलिटिकल पार्टी के दफ्तर से पुलिस की गाड़ियों और जाब्ता हटाने को कहा, लेकिन पुलिस मौके पर डटी रही। राठौड़ ने नाथी का बाड़ा शब्द का मतलब भी समझाया। वहीं रीट परीक्षा मामले को लेकर दिल्ली तक इसकी गूंज सुनाई दी। लोकसभा में शून्यकाल में दौसा सांसद जसकौर मीणा रीट परीक्षा में भ्रष्टाचार और धांधली का आरोप लगाते हुए मामले की सीबीआई से जांच करवाने की मांग की। उन्होंने कहा कि Rajasthan में भ्रष्टाचार, महिलाओं और बेटियों के साथ होने वाले दुराचार, इसके साथ ही रीट परीक्षा में जिस तरह अभ्यर्थियों के साथ अन्याय, धांधली और भ्रष्टाचार हुआ है, इससे पूरे प्रदेश में भाजपा युवा मोर्चा और महिला मोर्चा के कार्यकर्ता आंदोलन कर रहे हैं। महिलाओं का बहुत बड़ा आंदोलन Rajasthan में चल रहा है, लेकिन Rajasthan की सरकार की कान पर जूं नहीं रेंग रही। Rajasthan भाजपा के अध्यक्ष सतीश पूनिया ने राज्य में पार्टी के सत्ता में लौटने तक रात्रि भोजन नहीं करने की सौगंध खाई है। पूनिया ने कहा कि मैंने संकल्प लिया है कि राज्य में भाजपा की सरकार बनने के बाद ही रात्रि भोजन ग्रहण करूंगा। किसी भी राजनीतिक और सामाजिक कार्यक्रम में माला और गुलदस्ता स्वीकार नहीं करूंगा। इसके साथ ही उन्होंने भाजपा की सरकार बनने तक साफा नहीं पहनने का भी संकल्प लिया। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में भाजपा प्रत्याशियों के पक्ष में प्रचार के लिए जाते समय media से बातचीत में पूनिया ने यह बात कही। बारां शहर के शाहबाद रोड पर नरसिया मंदिर के पास शादी समारोह में नाचने को लेकर झगड़ा हो गया। झगड़े में हुई चाकूबाजी में एक युवक घायल हो गया, जिसे बारां जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। गंभीर चोट होने के चलते प्राथमिक उपचार के बाद उसे कोटा रेफर किया। फिलहाल खबरों में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए TPV News.